बच्चों, प्रकाश, चारों तरफ हवा, पानी, टेबल या बॉक्स, तालियों की आवाज़, आपकी मुस्कान, क्या इन सभी चीज़ों में आपको कोई समानता या असमानता दिखाई देती है? ये पदार्थ हैं या नहीं हैं? जैसे यह बॉक्स, आप देख सकते हैं कि यह स्थान घेरती है, तो यह एक पदार्थ है। पानी या द्रव जिस भी बर्तन में रखा जाता है वह उसका आकार ले लेता है, तो यह भी स्थान घेरता है। हवा, क्या हवा भी स्थान घेरती है? क्या हवा एक पदार्थ है? आइए चलिए इसके लिए एक छोटा सा प्रयोग करते हैं। देखिए, मेरे पास ये एक बीकर है। क्या ये बीकर खाली है? क्या लगता है आपको? आइए देखें क्या ये बीकर खाली है कि नहीं। इसे हम उल्टा करके इस प्रकार इस जार में जिसमें रंगीन पानी भरा हुआ है डालते हैं। आपको बीकर को बिल्कुल सीधे रूप में अंदर डालना है। देखिए क्या हो रहा है। इस बीकर के अंदर पानी नहीं गया है। बीकर के अंदर पानी क्यों नहीं गया? आप देख पा रहे हैं बीकर के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं गया है। बीकर के अंदर क्या है? इसे हम चलिए अब एक प्रक्रिया से देखते हैं। इसे थोड़ा सा तिरछा करते हैं। आप देख पाएंगे कि बुलबुले पानी से निकल रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? बीकर के अंदर जो हवा थी वह बुलबुलों के रूप में निकल रही है और उसका स्थान यह पानी ले रहा है। इसका मतलब बीकर के अंदर हवा भरी हुई थी। हवा ने बीकर के अंदर के स्थान को घेर रखा था, जिसकी वजह से पानी अंदर नहीं जा पा रहा था। जब हमने बीकर को तिरछा किया तो हवा बाहर निकली और उसका स्थान पानी ने ले लिया। इस प्रकार हवा भी स्थान घेरती है और पानी भी स्थान घेरता है। तो हवा और पानी दोनों ही पदार्थ हैं। प्रकाश, क्या प्रकाश भी पदार्थ है? क्या प्रकाश स्थान घेरती है? चलो इसे भी एक प्रयोग की तरह से देखते हैं। इसके लिए ये सिक्का इस रंगीन पानी से भरे हुए जार में डाल रहे हैं। क्या ये सिक्का आप देख पा रहे हैं? रंगीन पानी के कारण यह सिक्का अभी हमें नहीं दिखाई दे रहा है। अब हम इस बीकर को बिल्कुल उसी तरह से रंगीन से पानी से भरे हुए जार में डाल रहे हैं। अरे, ये सिक्का तो दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि बीकर में भरी हुई हवा ने रंगीन पानी को हटा दिया है। अब अब इसमें हम प्रकाश डालते हैं।
ये प्रकाश तो तली में रखे हुए सिक्के तक पहुँच गया। बीकर में हवा भरी हुई है, उससे होते हुए यह प्रकाश सिक्के तक पहुँच रहा है। यदि प्रकाश को सिक्के तक पहुँचने के लिए स्थान की आवश्यकता होती तो हवा को बुलबुलों के रूप में बाहर निकलना होता, परंतु यह प्रकाश सिक्के तक पहुँच रहा है और हमें किसी भी तरह का बुलबुला यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। इससे यह पता चलता है कि प्रकाश स्थान नहीं घेरती है और इसलिए प्रकाश एक पदार्थ नहीं है।